ओम सूर्याय नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, साल 2022 में ग्रहण कब कब पड़ेंगे, कौन कौन से ग्रहण पड़ेंगे, कितने ग्रहण पड़ेंगे, साथ ही कौन कौन सी बातों का विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए ग्रहण काल में, कौन कौन सी राशियां इन ग्रहणों में बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं, यह संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से प्राप्त होगी। जब सूर्य और पृथ्वी के बीच चंद्रमा आ जाते हैं और चंद्रमा की परछाई पृथ्वी पर पड़ती है तो इसे ग्रहण कहा जाता है, इसे सूर्य ग्रहण कहते हैं। ज्योतिष शास्त्र में सूर्य ग्रहण को महत्वपूर्ण खगोलीय घटना के तौर पर देखा जाता है। मान्यता है कि सूर्य ग्रहण जब भी लगता है तो इसका प्रभाव देश दुनिया पर देखने को मिलता है, साथ ही इसका सीधा प्रभाव राशियों पर भी पड़ता है। ज्योतिष गणना के मुताबिक जब भी ग्रहण पड़ते हैं तो सबसे ज्यादा जो प्रभाव है वह राशियों पर पड़ता है। वहां के जिस देश में यह दृश्यवान हो उन इंसानों पर इसका प्रभाव सीधा देखने को मिलता है। जब भी ग्रहण पड़ते हैं तो मुख्यतः कुछ बातों का विशेष रूप से ध्यान भी रखा जाता है। कुछ बातों का विशेष रूप से ध्यान भी रखा जाता है। जब ग्रहण पड़ते हैं तो ग्रहण की स्थिति के अनुसार राशियों पर प्रभाव पड़ता है। वहीं गर्भवती महिलाओं को भी विशेष रूप से ध्यान रखना पड़ता है। दोस्तों, ग्रहण काल में कई ग्रहण ऐसे होते हैं जो बेहद ही फायदेमंद होते हैं, लेकिन कई ग्रहण ऐसे होते हैं जो काफी नुकसानदायक होते हैं। जब भी ग्रहण पड़े तो मुख्यतः गर्भवती महिलाओं को बहुत बातों का ध्यान रखना होता है। जब भी ग्रहण पड़ते हैं तो सबसे ज्यादा जो प्रभाव होता है वो बच्चे पर पड़ता है। इसलिए गर्भवती महिलाएं निम्न बातों का विशेष रूप से ध्यान रखें। जब भी कोई भी ग्रहण पड़े तो अग्नि नहीं जलाना चाहिए। गर्भवती महिलाओं को अग्नि नहीं जलाना चाहिए। इससे क्या होता है कि जो गर्भवती महिला अग्नि जलाती है, जब बच्चा जन्म लेता है तो उसका चेहरा या अंग कोई ना कोई जला हुआ अवश्य मिलता है। इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखें। ग्रहण काल में जितना संभव हो आप मंत्रों का जाप कर सकते हैं, लेकिन अगर गर्भवती महिला है तो गर्भवती महिला और उसके पति को अग्नि या दीपक नहीं जलाना है, सादा रूप से पूजन करना चाहिए। ग्रहण काल में जब ग्रहण चल रहा हो उस समय सोना नहीं होता है और ग्रहण काल में खाना नहीं होता है। चाकू छुरी आदि का कोई भी कार्य नहीं करना पड़ता। इन बातों का, इन नियमों का विशेष रूप से ध्यान रखना रखना चाहिए। सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण साल के दो बड़े ग्रहण होते हैं, बाकी उपछाया ग्रहण भी आते हैं। जब भी ग्रहण पड़े तो आपको सूर्यदेव की आराधना करनी चाहिए, साथ ही निम्न मंत्रों का जाप भी करना चाहिए, जैसे सूर्याय नमः, गायत्री मंत्र का जाप करना चाहिए, भगवान कृष्ण, विष्णु और शिव के मंत्रों का जाप करना चाहिए। इससे आने वाले संकट टल जाते हैं। दोस्तों, साल का सबसे बड़ा पहला जो ग्रहण पड़ेगा वह पड़ेगा 30 अप्रैल 2022 को। यह साल 2022 का पहला ग्रहण लगेगा, यह सूर्य ग्रहण रहेगा।
साल का पहला सूर्य ग्रहण आंशिक ग्रहण होगा, जो वृषभ राशि में लगेगा। यह सूर्य ग्रहण दक्षिण और वेस्ट साउथ अमेरिका, प्रशांत महासागर, अटलांटिक और अंटार्कटिका महासागर जैसे क्षेत्रों में दिखाई देगा। आंशिक होने के कारण भारत पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। पूर्ण ग्रहण लगने की स्थिति में ही सूतक नियमों का पालन किया जाता है। पंचांग के अनुसार साल 2022 में कुल चार ग्रहण लगने का योग है, जिसमें से दो सूर्य ग्रहण और दो चंद्र ग्रहण लगेंगे। साल का पहला सूर्य ग्रहण 30 अप्रैल 2022 शनिवार के दिन लगने जा रहा है। यह ग्रहण दोपहर बारह बजकर के पंद्रह मिनट से आरंभ होगा और दोपहर चार बजकर के सात मिनट पर समाप्त होगा। यह ग्रहण सूर्य ग्रहण वृषभ राशि में लगने वाला है। यह ग्रहण खंडा सूर्य ग्रहण वैशाख अमावस्या शनिवार की रात्रि शनिवार की रात्रि अनुसार बारह बजकर सोलह मिनट से अट्ठाईस आठ तक, यानी एक अप्रैल तथा एक मई की मध्य रात्रि में घटित होगा। यानी अप्रैल की रात्रि में यह ग्रहण प्रारंभ होगा और एक मई की सुबह तक रहेगा, यानी तीस अप्रैल और एक मई दोनों दिन इस ग्रहण का प्रभाव रहेगा। यह ग्रहण रात को बारह बजकर के, रात को बारह बजकर के सोलह मिनट पर प्रारंभ होगा और सुबह के चार बजकर के आठ मिनट तक रहेगा। यह ग्रहण चिली, उत्तर पश्चिमी, पराग्वे मध्य दक्षिणी, बोलिविया, उरुग्वे, सुदूर दक्षिण पेरू, दक्षिण प्रशांत तथा दक्षिण एटलांटिक महासागर में दिखाई देगा। यह ग्रहण विशेष ही प्रभावशाली रहेगा और काफी लंबा यह ग्रहण चलेगा। इस ग्रहण का जो प्रभाव रहेगा वह मुख्यतः कई राशियों पर इसका प्रभाव देखने को मिलेगा। जैसे vrashabh rashi है, vrashabh rashi में यह ग्रहण रहेगा। दूसरी जो राशि है वह है सिंह राशि, सिंह राशि पर भी इस ग्रहण का प्रभाव देखने को मिलेगा। अगली जो राशि रहेगी वह है तुला राशि, तुला राशि पर भी इसका प्रभाव देखने को मिलेगा। वही धनु, मकर और कुंभ राशि पर भी इसका प्रभाव देखने को मिलेगा। ये राशियां बेहद ही भाग्यशाली रहेंगी। इन राशियों पर विशेष रूप से इसका प्रभाव देखने को मिलेगा। ये ग्रहण जब पड़ेगा उस समय मेष और vrashabh rashi पर इसका ज्यादा प्रभाव रहेगा। तीस तारीख को mesh Rashi के चंद्रमा रहेंगे और एक मई को मेष और vrashabh rashi के चंद्रमा रहेंगे, तो इसलिए इन दोनों राशियों पर इसका प्रभाव खासा देखने को मिलेगा। दोस्तों, एक मई को पहला ग्रहण, सोलह मई को दूसरा ग्रहण, पच्चीस अक्टूबर को तीसरा ग्रहण और आठ नवंबर को चौथा ग्रहण रहेगा। यह चार ग्रहण घटित होंगे। पहला जो ग्रहण होगा खंडग्रास सूर्य ग्रहण होगा। दूसरा सोलह मई को जो ग्रहण पड़ेगा वह खंडग्रास चंद्र ग्रहण होगा।
तीसरा जो ग्रहण होगा वह 25 अक्टूबर को सूर्य ग्रहण पड़ेगा, 8 नवंबर को चंद्र ग्रहण पड़ेगा। यह ग्रहण बेहद ही प्रभावशाली रहने वाले हैं। 16 मई को यह चंद्र ग्रहण वैशाख पूर्णिमा सोमवार को तदनुसार 16 मई 2022 के दिन भारतीय समय अनुसार सात बज के अट्ठावन मिनट से ग्यारह पच्चीस के मध्य दिखाई देगा। यह खंग्रास चंद्र ग्रहण दक्षिण पश्चिमी यूरोप, फिनलैंड को छोड़कर केवल पश्चिमी एशिया, साउथ अरब आदि, मध्य पूर्वी अफ्रीका आदि उत्तर तथा दक्षिण अमेरिका में दिखाई देगा। संपूर्ण खंग्रास चंद्र ग्रहण यह दक्षिण अमेरिका में ही दिखाई देगा। तो यह ग्रहण ज्यादातर बाहर रहेंगे। इनमें से तीन नंबर यानी जो 25 अक्टूबर का ग्रहण रहेगा, खंडग्रास सूर्य ग्रहण 25 अक्टूबर 2022 को तथा 8 नवंबर का जो चंद्र ग्रहण रहेगा, यही भारत में दिखाई देंगे। बाकी पहला और दूसरा यानी 1 मई और 16 मई का जो ग्रहण है वह भारत में दिखाई नहीं देंगे। तो भारत में दो ग्रहणों का प्रभाव रहेगा, 25 अक्टूबर और 8 नवंबर। ये दो ग्रहण भारत में दिखाई देने वाले हैं। तो पहला ग्रहण 30 मई की रात और 1 मई की सुबह पड़ेगा। दूसरा ग्रहण उसका कोई प्रभाव नहीं रहेगा। तीसरा और चौथे ग्रहण यानी दो ग्रहण भारत में दिखाई देंगे, जिनका खासा प्रभाव नौ राशियों पर रहेगा। mesh Rashi, vrashabh rashi, कर्क राशि, सिंह राशि, तुला राशि, वृश्चिक राशि, कुंभ राशि और मीन राशि। ये राशियां बेहद ही प्रभावशाली रहेंगी और प्रभावित भी होंगी और इनकी मनोकामना भी पूरी होगी। तो मुझे उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।